तो देख लो। हाँ। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो ये देखिए, आज हमारे Vlog की शुरुआत हम कर रहे हैं एक रेसिपी के साथ में। तो यहाँ हम सबसे पहले बनाने जा रहे हैं पालक चिकन। तो यहाँ पर हमने एक बड़ी पालक ली है और चार हरी मिर्चें हैं। पालक को अच्छी तरीके से हमने कट कर लिए हैं और वन के जी के करीब हमने चिकन लिए हैं और चिकन को भी हमने अच्छी तरीके से वॉश कर लिए हैं। और आप चाहो तो इसे मटन में भी बना बना सकते हो। और यहाँ पर हमने दो टेबल स्पून के करीब जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिए है, एक टमाटर है और एक बड़ी प्याज है। अगर आपके पास में ना अनियन छोटा है तो आप दो ले लीजिएगा। और एक टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर है, एक टेबल स्पून के करीब गरम मसाला और एक टेबल स्पून के करीब नमक और वन टीस्पून के करीब हल्दी। नमक ये हमारा पिंक सॉल्ट है, इसके लिए आपको इसका कलर ऐसे लग रहा है। और नमक आपके टेस्ट के हिसाब से रखिएगा। और यहाँ पर हमने ना पालक को थोड़ा बॉईल करने के लिए रख दिए थे। तकरीबन दो टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें पानी ऐड करी हूँ। हमें पानी इसमें ज़्यादा नहीं रखना है। ये अपनी भाप से ही ना ऑलरेडी ये जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होती है ना, ये खुद ही मतलब है ना पानी अपना छोड़ देती है। और ये देखिए यहाँ पर है ना अच्छी तरीके से हमने इसे कुक कर लिया है। पूरा भी हमें इसे गलाना नहीं है, नॉर्मल कुक करना है। तकरीबन आठ मिनट हमें लगे थे इसे। और ये जैसे ही थोड़ा ठंडा हुआ था, हमने चार हरी मिर्चें ऐड करके इसका बारीक सा पेस्ट बना लिए हैं। और अभी हम ऐड करेंगे इसमें दो टेबल स्पून के करीब ऑयल। और हमारी प्याज को हमें लाइट गोल्डन कर लेना है, ज़्यादा हमें गोल्डन नहीं करना है, लाइट गोल्ड कर लेना है पिंकिश फॉर्म में। और जैसे ही हमारी प्याज हल्की गोल्डन हो जाएगी, इसमें हमें हमारा टमाटो ऐड कर लेना है। और टमाटो के साथ में भी हमें इसे आधा मिनट के लिए भून लेना है। और बाकी के जो हमारे गरम मसाले, धनिया पाउडर वगैरह था, ये सब हम ऐड कर लेंगे। और इसी के साथ में हमारा जिंजर गार्लिक का पेस्ट, और इसे हमें थोड़ा सा सौटे कर लेना है, अच्छी तरीके से भून लेना है मसालों को। और इसके बाद में हम ऐड करेंगे हमारा चिकन। और चिकन डालने के बाद में ना हमें इसे पाँच मिनट के लिए मसालों के साथ में भून लेना है चिकन को, ताकि अच्छी तरीके से चिकन पर हमारा जो मसाला है वो लग जाए। अच्छी तरीके से हमने गैस की फ्लेम को मीडियम हाई करके रखी हुई है और पाँच मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे, ताकि इसमें जो ना चिकन का मसालों का कच्चापन है वो निकल जाए। और इसमें अभी हमने जो हमारी पालक पीस के रखी थी, बारीक सा पेस्ट बनाए थे, वो ऐड कर लेंगे। और पालक ऐड करने के बाद में हमें इसे दो मिनट के लिए भून लेना है। और और जो हमारा मिक्सी जार था ना, उसी में हमें थोड़ा पानी ऐड कर लेना है। तकरीबन हम पानी इसमें एक गिलास के करीब डाल रहे हैं, because हमें थोड़ी ग्रेवी भी चाहिए होगी और चिकन को भी हमारा गलाना रहेगा हमें, because chicken थोड़ी हार्ड है ना, तो इसके लिए। तो ये देखिए, ये अभी हम इसमें ऐड कर लेंगे हमारा पानी और अच्छी तरीके से हमें इसे भून लेना है दो मिनट के लिए। और इसके बाद में हमें जैसे हमें कंसिस्टेंसी चाहिए ग्रेवी की, उस तरीके से हमें इसे रखना है।
तो ये देखिए, हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे तकरीबन आठ से दस मिनटों के लिए। गैस की फ्लेम हमने हाई रखी हुई है। और ये देखिए, दस मिनट हो चुके हैं। अभी हम गैस की फ्लेम कर देंगे ऑफ़। और ये देखिए, माशाल्लाह से कितना अच्छी तरीके से हमारा बन के रेडी हो गया है पालक चिकन। आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। और हमने अभी हमारी डिश आउट कर ली है। आप चाहो तो इसे सिंपली नान के साथ में, चपाती के साथ में और आपके राइस के साथ में, ज़ीरा राइस के साथ में भी आप ले सकते हो। ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही इजी रेसिपी है, ज़्यादा कोई इंग्रेडिएंट्स नहीं है और बहुत ही टेस्टी सी बन के रेडी होती है और बहुत ही अच्छा लगता है। और इन दिनों तो अभी वेजिटेबल्स बहुत निकली हुई है ठंडियों में, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए, दोपहर का खाना खाने के बाद हम आ गए थे Vaishali Market. यहाँ से सबसे पहले मैंने दस्तरखान ली थी। एक्चुअली मेरा ना दस्तरखान ख़राब हो चुके थे। और यहाँ पर आपको चाहिए तो कर्टन्स वगैरह भी मिल जाएंगे। ये देख सकते हो आप, ब्लैंकेट है, बेडशीट्स वगैरह है और विंडो के कर्टन्स वगैरह, पर्दे वगैरह आपको सब मिल जाएंगे यहाँ पर। और यहाँ से मैंने दस्तरखान ले ली थी और अभी हम जा रहे हैं आगे। तो यहाँ पर अभी मेरे मदर इन लॉ आए हुए थे, mother in law and father in law आए थे, तो मैं उनको डायरेक्ट ना मार्केट लेकर आई थी। एक्चुअली ना मम्मी को ड्रेसेस वगैरह लेने थे। हमेशा से तो मैं तो अपनी चॉइस का ले लेती हूँ और कभी कभी वो ले लेते हैं, लेकिन आज उन्होंने कहा कि मैं साथ में आऊँगी तो मुझे साथ में लेके चलो, तो मैं अपनी पसंद से ड्रेसेस लेती हूँ। तो मैंने कहा चलो ठीक है, पहनना उन्हें है तो उन्हीं की पसंद से ले लें। और यहाँ देखिए हम पहुँच गए हैं Vaishali Market. ये अभी हमें ना पाँच बजे के करीब आए हैं, तो हमें ज़्यादा इतनी धूप नहीं मिली थी, छाँव थी और मार्केट में भी ना क्राउड नहीं था। तो और अम्मी जा रहे हैं शादी, गांव में शादी एक है तो वो जा रहे हैं शादी के लिए, अब्बा और अम्मी। और बच्चों की स्कूल है तो हम तो खैर नहीं जा रहे हैं, तो उन्हें निकलना रहेगा तीन से चार दिनों में, तो इसके लिए उन्होंने कहा कि मैं थोड़ा शॉपिंग वगैरह भी कर लेती हूँ। तो ये वाला ड्रेस एक उन्हें पसंद आया था, उन्होंने ना भैया ने हमें यही कलर में दो ड्रेस दिखाए थे, तो उन्हें अम्मी को ये वाला पसंद आया था। और भी वो बता रहे थे कि ये वाला भी देख लीजिए आप, शादी के हिसाब से थोड़ा हैवी है तो, लेकिन उन्होंने ना मुझे कहा कि नहीं अभी हम आगे भी और मार्केट देख लेते हैं, उसके बाद में चूज़ करेंगे। और ये भी एक था रानी कलर का, इसका कलर भी ना मुझे बड़ा प्यारा लग रहा था, बहुत ही ना अच्छा लग रहा था कलर। लेकिन अम्मी ने कहा कि नहीं मुझे रानी कलर वगैरह नहीं चाहिए, तो हम आगे जा रहे हैं अभी देखने के लिए। और अभी देखिए इतनी क्राउड तो नहीं है, नॉर्मल जैसे क्राउड है। और बच्चों के भी ना अभी एग्ज़ाम्स वगैरह चल रहे हैं। और ये देखिए यहाँ पर अभी हम आ गए थे ये वाली भी शॉप में, तो ये भी भाई हमें बता रहे हैं, हम यहाँ से भी अक्सर करके ना बहुत सारे ड्रेसेस वगैरह लेते हैं, तो वो हमें बता रहे थे और भी निकाल के। लेकिन अम्मी ने कहा कि नहीं उन्हें कॉटन में चाहिए, अस्तर वाला इतना नहीं मतलब चाहिए। तो ये कॉटन में उन्होंने निकाला तो सही, लेकिन अम्मी को ये कलर उन्होंने कहा कि मेरे पास ऑलरेडी है, तो ये मुझे नहीं मतलब इतना अच्छा लग रहा है। और भी वो निकाल रहे थे, लेकिन इनके पास में ना हैवी, आज बहुत ज़्यादा हैवी हैवी कपड़े थे। अम्मी ने कहा कि नहीं इतना हैवी नहीं चाहिए, और ये कलर भी थोड़ा उन्हें नहीं पसंद आ रहा था, एकदम बहुत ज़्यादा डार्क ग्रीन था। तो अब्बा ने भी, अब्बा भी साथ में थे, तो अब्बा ने कहा कि नहीं एक ऑलरेडी तुमने डार्क कलर ले चुके हो, तो अभी थोड़ा लाइट कलर देख लो। तो अभी हम वही आगे जा रहे हैं, आगे देखते हैं कौन सा और पसंद आता है अम्मी को।
और जितने भी ड्रेसेस हैं तो सब अम्मी अपना ही मतलब चूज़ करके ले रहे हैं। तो मैंने कहा चलो अच्छी बात है कि साथ में आए हो तो अभी पसंद करके ही ले लो। और वैसे भी उन्होंने मुझसे कहा ही था कि मैं आज अपनी पसंद की ही ड्रेसेस लूँगी। और यहाँ देखिए ये सारे पाकिस्तानी वगैरह ड्रेस थे डेली वेयर के लिए। मैंने अम्मी से कहा कि एक दो तो मैं ना डेली वेयर के हिसाब से ले लीजिए। तो ये देखिए ये एक पसंद आया था उन्हें, और हमने उनसे कहा कि लाइट कलर में आप बता दीजिएगा और भी जो भी ड्रेसेस है। और इसका दुपट्टा मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था, इतना ज़्यादा हैवी भी नहीं था और कलर भी थोड़ा सेटल कलर था और डिज़ाइंस वगैरह भी ना नॉर्मल थी, जैसे डेली वेयर के हिसाब से हमें घर में यूज़ करना हो तो अच्छा लगे। और कपड़ा भी इसका जो मटेरियल भी था ना बहुत सॉफ्ट था एकदम। और देखिए ये भी एक बता रहे थे कि वो सेम डिज़ाइन में ना वो कलर भी है, पिंक कलर। तो अम्मी को खैर ये वाला पसंद आया था ग्रे में। अम्मी ने कहा कि ये वाला कलर मुझे अच्छा लग रहा है। और ये देखिए ग्रे में एक और बता रहे थे, लेकिन इसकी डिज़ाइन हमें नहीं पसंद आई, थोड़ा डिज़ाइन इसकी ना अच्छी नहीं लग रही थी इतनी। तो अभी अम्मी ने फाइनली वही वाला ड्रेस ले लिए हैं और अभी हम जा रहे हैं आगे। इतने में हस्बैंड भी आ गए थे बाइक लेके। अब्बा को ना घर पे जाना था, अब्बा कहा कि नहीं ये पूरा लेडीज़ का ही मार्केट है, मुझे बोर हो रहा है तो मैं घर पे जाता हूँ। तो अभी हम पहले अम्मी की शॉपिंग स्टॉप करके अभी अब्बा की शॉपिंग कर रहे हैं हम। तो अब्बा यहाँ देखिए कुर्ता पैजामा देख रहे हैं, अब्बा को भी शादी में पहनना था। तो अब्बा ना एकदम प्लेन ही देख रहे थे, तो मैंने उनसे कहा कि नहीं अभी शादी के हिसाब से थोड़ा ऐसा ले लीजिए। तो ये देखिए ये भी क्या ना बहुत अच्छा लग रहा था मुझे, क्रीम कलर जैसा था, लाइट क्रीम में, और इसी के साथ में वाइट कलर भी इन्होंने दिखाया था। और यहाँ ऊपर देखिए सारे कैटलॉग वगैरह लगे हुए हैं, जो कलर आपको चाहिए वो हिसाब से पूरे डिज़ाइंस कलर्स वगैरह भी है। और मौसम भी बहुत अच्छा लग रहा था, ऐसे ना ज़्यादा धूप वगैरह भी नहीं थी। और खैर अभी तो शाम हो गई थी, लेकिन है ना मौसम बहुत अच्छा लग रहा था। और यहाँ पर हमने वाइट भी एक ले लिए थे, गीज़ा कॉटन है, मटेरियल इनका बहुत अच्छा लग रहा था। और सेम इसी में ना हस्बैंड ने ये एक स्काई ब्लू कलर लिए थे कुर्ते पैजामे का, हस्बैंड को ये अच्छा लग रहा था, ये कलर उनके पास में था नहीं, तो मैंने कहा कि आप भी ले लीजिएगा। और ये देखिए ये जितना डार्क कैमरे में दिख रहा है उतना डार्क है नहीं, नॉर्मल लाइट कलर था थोड़ा। और इसी के साथ में ना हमें शादी में वहाँ पर किसी को देना भी था ड्रेस, तो ये भी हम ले रहे थे, ये निकाल के बता रहे थे, लेकिन हमें ये वाला अच्छा लगा, ये क्रीम कलर का, इसका मटेरियल भी अच्छा था शर्ट का और पैंट का। तो मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी ये वाला ले लो, ये वाला थोड़ा अच्छा लग रहा है, डिसेंट दिख रहा है, तो ये वाला ले लिए। और इसी के साथ में भी हम जा रहे हैं आगे। अब्बा और हस्बैंड तो खैर निकल गए थे। और ये वाला ड्रेस है ना अब्बा को जब भी पसंद आया था तो अम्मी ने नहीं लिए थे ये शॉप से, अब्बा बता रहे थे तो, लेकिन अम्मी को वो डार्क कलर पसंद आया था तो अम्मी ने वो ले लिए थे। तो अभी ये वाला एक ले रहे हैं अम्मी अपने लिए पिंक कलर का। और सेम है ना इसमें और भी दूसरे डिज़ाइंस वगैरह ये बता रहे थे, ये क्रीम कलर बता रहे थे, लेकिन अम्मी ने कहा कि नहीं मुझे क्रीम नहीं चाहिए, मुझे कॉटन में ना वाइट कलर का चाहिए। तो अम्मी ये देखिए सारे कॉटन के लगे हुए हैं डेली यूज़ के लिए, जैसे फ्राइडे वगैरह के लिए ना अम्मी ने कहा कि मुझे वाइट कलर में चाहिए, फ्राइडे को मतलब पहन सकें। तो ये और भी दिखा रहे थे हमें, लेकिन अम्मी ने कहा कि नहीं मुझे कॉटन में ना नॉर्मल वाइट ही चाहिए था। तो ये अभी हम आगे जा रहे हैं वापस।
इतना ज़्यादा ना मार्केट में आज क्राउड नहीं थी, तो मैंने अम्मी से कहा कि चलो खैर अच्छी बात है, क्राउड भी नहीं है। और बच्चों को हमने ना दी के यहाँ पर छोड़कर आए हुए थे, जैन और जोहेब दोनों ना दी के यहाँ पर थे। और ये देखिए यहाँ पर अम्मी आ गए हैं अपने लिए वाइट कलर देखने के लिए। और यहाँ भी ऊपर है ना सब हैवी हैवी ड्रेसेस लगे थे। एक्चुअली अभी शादियों के सीज़न चल रहे हैं ना, तो इसके लिए ज़्यादातर यहाँ मार्केट में आपको अभी हैवी ड्रेसेस ही देखने मिलेंगे, क्योंकि ना नॉर्मली ड्रेसेस तो इंसान जल्दी लेता नहीं है। और ये वाइट में देखिए ये भाई निकाल कर हमें बता रहे थे, चार से पांच ड्रेसेस इन्होंने बता दी। ये अम्मी को खैर पसंद तो आया था, लेकिन ये थोड़ा ना डिफेक्ट था, तो इसके लिए फिर ये वाला हमने हटा दिए। और ये एक वाइट देख रहे थे हम, तो इसमें भी थोड़ा ना दुपट्टे में इशू था, तो वही अभी चेक करें अम्मी को कौन सा पसंद आता है। और ये एक इन्हें अच्छा लगा, लेकिन है ना ये भैया बता रहे थे कि ये धागा वगैरह है तो इसका कोई मसला नहीं है, ये तो मतलब नॉर्मली इतना तो रहता ही है। और अभी वही देख रहे थे और कौन सा अम्मी को पसंद आता है। और इत्तेफाक ऐसे हो गया था, मैंने ध्यान नोटिस नहीं करी थी कि मेरे मोबाइल की चार्जिंग ख़त्म हो गई है। घर पर है ना ऑलरेडी मैंने चार्ज करना भूल गई थी, तो इसके लिए आगे की वीडियो में आपको घर पे जाके बताती हूँ कि हमने क्या क्या शॉपिंग करें। तो ये देखिए अभी हम आ गए हैं घर पे। तो ये फाइनली अम्मी ने ये वाला वाइट कलर लिए हैं, ये देखिए ये वाला अम्मी को पसंद आया था वाइट कलर। ये अम्मी ने कहा कि सिंपल भी है और फ्राइडे के हिसाब से ठीक रहेगा जुम्मा में पहनने के लिए। तो ये वाला एक अम्मी ने लिए, एक ये पिंक कलर का लिए। एक्चुअली ना मेरा मोबाइल स्विच ऑफ हो गया था, तो इसके लिए मैं आगे की वीडियो वहाँ पर नहीं बना पाई। तो ये वाला एक अम्मी ने लिए वहाँ पर शादी में पहनने के लिए वलीमे के दिन। और इसी के साथ में दो तीन ड्रेस और हैवी लिए हुए थे, तो वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। और ये वाला देखिए, ये तो मैंने आपके सामने ही ली थी जब स्टार्टिंग में हमने एंट्री किया था, तो सबसे फर्स्ट यही वाला ड्रेस हमने लिए थे। तो ये मैं आपको पूरा ओपन करके नहीं दिखा रही हूँ, because ये तो आपने ऑलरेडी देख चुके हैं ये वाला। और इसी के साथ में मैं आपको और भी दूसरे ड्रेसेस दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये वाला भी आपने एक देखे थे कॉटन का जो हमने लिए थे, ये वाला भी आप देख चुके हो। इसका दुपट्टा मुझे बहुत प्यारा लगा और इसके डिज़ाइंस भी ना बहुत अच्छी लग रही थी। ये देखिए, मैं आपको दुपट्टा दिखाती हूँ। ये देखिए इसका दुपट्टा काफ़ी अच्छा लग रहा था दुपट्टा इसका। और इसी के साथ में ना फिर एक और ड्रेस है ना अम्मी को पसंद आया था और मुझे भी। तो ये देखिए, ये अम्मी ने लिए हैं और मैंने भी इसमें का सेम ली थी। ये भी ना बहुत प्यारा लग रहा था, अस्तर वाला है ये, और ड्रेस भी अच्छा लग रहा था, कलर भी इसका अच्छा लग रहा था, हैवी में था ये। और सेम यही वाला मैंने भी ली हूँ बेबी पिंक कलर का। एक्चुअली मैं ना ऊपर डिस्प्ले पे किया हुआ था, मुझे ना देखते साथ में एक नज़र में पसंद आ गया था। तो फिर मैंने अम्मी से भी कहा कि आप भी यही ले लो, अच्छा लग रहा है। तो अम्मी ने भी कहा कि ठीक है चलो मैं भी ले लेती हूँ। और ये वाला कलर अम्मी के पास भी था नहीं, लाइट ऑरेंज, और कलर भी अच्छा लग रहा था, तो इसके लिए ना फिर उन्होंने भी ये ले लिए।
और ये देखिए, ये ज़ोहेब ना बीच बीच में से सब हटा रहा था। ये अम्मी के टोटल पांच ड्रेसेस हो चुके हैं। ये वाला तो मैंने आपको जो दिखाई ये, और इसी के साथ में ना ये रहा मेरा। हमने ना आज टोटल छः ड्रेस लिए थे, जिसमें से पांच अम्मी के थे और एक ड्रेस मेरा था। और भी हमें ड्रेस लेना था, लेकिन इतना हमें फिर नहीं अच्छा लगा, हैवी ज़्यादा था। तो अम्मी ने फिर कहा कि नहीं मैं नेक्स्ट टाइम आऊँगी तो फिर वापस हम जाकर देखते हैं। और ये रहे अब्बा के तीन ड्रेस, ये क्रीम कलर का, और हस्बैंड तो आते साथ में ही ना अपना ड्रेस पहले टेलर को दे दिए सिलने के लिए। तो ये वाला एक रहा अब्बा का। और और है ना ये वाला भी वाइट कलर का अच्छा लग रहा था। इसमें ना लाइटली एकदम चिकन की डिज़ाइन जैसे बनी हुई थी, बहुत ज़्यादा नहीं थी, हल्की सी जैसे प्रिंटेड करी हुई थी। और ये रहा गीज़ा कॉटन, जो हस्बैंड ने इसमें स्काई ब्लू कलर का लिए थे। हस्बैंड के पास में ऑलरेडी ऐसा वाइट था तो उन्होंने नहीं लिए। ये बहुत ही अच्छा मटेरियल लग रहा था, इसका पहनने में भी ना बहुत सॉफ्ट था। तो ये रही हमारी आज की शॉपिंग। आपको हमारी वीडियो कैसे लगी ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।